जो सब्सक्राइबर्स देख रहे हैं इस इंट्रिव को उनको अगर मेरी जानकारी सही नहीं होगी तो अश्विन जी से मैं गुजारिश करूँगा कि ठीक करने लेकिन जितना मैं जानता हूं कि जो शास्त्रिय संगीत के अलग-अलग घराने हैं उसमें टपा गौालियर घरा गाती थी उनकी जो शिश्याएं हैं जो अभी उनकी उनकी परंपरा को आगे बढ़ा रही है वो भी गाती है लेकिन यह बात अश्विन जीने सही की कही कि जो उप शास्त्रिय संगीत है यानि सेमी क्लासिकल है उसमें ठुमरी दादरा चैती कजरी यह सब फिर भी जादा टपा उतना कम जादा सुनने को नहीं मिलता और वो भी टपे पे अश्विन काम कर रहे हैं बांसुई पर तो निश्यत तोर पर जैसा मैंने शुरू में कहा था कि ऐसे जो प्रयोग हैं उनका तो स्वागत होना चाहिए अश्विन जी मैं अब चुकी बहुत कम इंट्रव्य इसे दिल से हुए हैं जिसमें कोई मतलब इंटरनेट ने भी महरबानी की हो कि कोई विवधान ना पैदा किया हो जहां सवाल जवाब बहुत आराम से हो रहे हो और यह परंपरा से अलग हटके भी इंट्रव्यू हुआ है वरना अमूमन बातचीत होती है कि कब तैकिया की प वो जो आपको लगता है कि आपको बताना चाहिए इस इंट्रव्यू में तो मन चब आपका है आप जरूर बताईए ऐसा आप से तो सवाल कोई रह नहीं गया पर कुछ बाते मैं कहना चाहूंगा जरूर जहां पर भी मुझे यह अफसर प्राप्त होता है तो मैं कुछ बातें जितना भी हो सके अगर किसी ने मान लिया या कोई उल्टा भी कह सकता है कि तुम होते को ना मुझे बताने वाले पर फिर भी मैं कहूंगा कि यह मेरे अपने स्टू़ेंट्स को मैं काफी बताता हूं यह चीजे मैं मैं फिलोसोफीकली ज्यादा बताता हूं मैं मैं मुझे कली बहुत कम सिखाता हूं जब के मियुजिकल हैं ही पर उनको फिलोसोफी और उनके थौट प्रोसस जो जीवन चरिया जो जीते हैं उसी दिल से पालता हूँ, उनमें से सबसे पहला ये कि ये जो हमारा जीवन है, ये एक ही जीवन हमें पता होने वाला है, और इस जीवन में ये पल जो है, ये एक ही बार आने वाला है, इस पल को वापस आप जी नहीं सकते, ऐसा दूसरा पल आप जी सकते हैं, ये वापस नहीं आएगा यह वापस नहीं आएगा तो फ्रम डाट पॉइंट ऑफ यू और यह भी नहीं कि हमें पता नहीं है हमारी एक्षपारीडेट कब है सबका आना यह भी निश्चित है तो जितना हो सके हर पल को वैसे जीएं जो आप चाहते हैं जीना वह अभी जी लो यह बहुत अच्छी खुबसूरत बात मैंने एक किताब है रिच डाट पूर डाट की उसमें उसने लिखा है कि अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो अमीरों की तरह जीना शुरू कर दीजिए अमीरों की तरह जीने के लिए पैसों की ज़रूरत नहीं है अमीर बनने के लिए पैसों की ज़रूरत है आप आपकी जीवन शैली को अमीरों की तरह बना लिए क्योंकि आपको अमीर बनना है यदि आपको अमीर बनना है या यदि आपको एक आपके कोई आइडल है आपके आदर्श है जिनकी तरह आपको बनना है आप उनकी तरह रहना शुरू कर दीजिए उसके लिए वो अलग से कोई महुरत नहीं आने वाला एक कोई ऐसा दिन आप चुन नहीं सकते कि इस दिन के बाद में वैसे रहो नहीं अगर यह आपके आदर्श है आपके आदर्श को सोच समझ कर चुनिए सबसे पहले तो वो बहुत जरूरी है और अगर आप खुद के बापके बच्चे हैं तो अपने बच्चों में वो संसकार दीजिए जो आप में है या आप में शायद उसकी कमी है तो उस चीज़ को पहचान कर वो आपका करतव्य है और हर पल को जीना बहुत जरूरी है यह जब से मैंने शुरूर किया है, काश मुझे पहले पता होता, पर जब से मैंने इस चीज को समझना शुरूर किया, क्योंकि कोई भी चीज कुछ समय के बाद माहिने नहीं रखती, आज से आप कुछ से प्रश्म कीजिए, कोई भी हुआ दरशक, खुछ से यह सवाल कीजिए कि आज से पांच साल पहले मेरे सिंदगी में, मैं जहां पर भी था, उसका आज मेरे सिंदगी में क्या मोल है, क्या माईने है उस चीज के, नहीं है, मैं यकीन की साथ किया सकता हूँ यह चीज, तो फिर आज जो आपके साथ हो रहा है, अच्छा या बुरा जो भी, इस है, तो कल जो खाया मैंने उस चीज का आज कोई मतलब नहीं बनता, आज मैं जो खाने वाला हो, इसका कल पर कोई असर नहीं होने वाला, तो अगर मुझे आज कुछ करना है, कुछ अच्छा अगर उसमें भी करना है, तो अब ही करो, यह जब से मैंने करना शुरूर किया, व और बे तुकी चीज़ों के लिए समय नहीं बचता भी I'm constantly finding myself saying मेरे पास इसके लिए समय नहीं Let's not waste time ये करना ज़्यादा जरूरी है तो यही करना है इसका मज़ा आ रहा है इसका पागलपन है तो यही करना है जो जो भी हो उस चीज़ को आपको नाप तोलने की जो उसकी जो उसके संसकार जो है आपके शायद माबाब ने दिये होंगे या आपके मित्रों में आपने पाया होगा या आपके आदर्शों में आपने देखा होगा उस चीज़ को नापने तोलने की आपमें काबलेत जरूर है हमें हम खुद रोकते हैं किसी भी चीज से हम स्वयम खुद को वंचित करते हैं और कोई नहीं करता आप किसी और को ब्लेम नहीं कर सकते कि इसकी वैसे हो गया या वैसे हो गया इसलिए यह हो गया कोविड हो गया इसलिए मैंने वह नहीं कर पाया या मेरी नौकरी छुट गए हमें कोई रोकता नहीं है, दो वक्त की रोटी चाहिए बस सिर्फ, उसमें भी एक वक्त की रोटी से इनसाद जिंदार जरूर रह सकता है, बागी सारा कुछ तो पंके कम पालो और वो ही करो जो आपके मन में आये ये कोशिश करके देखियेगा अगर है यसंट फॉफ ainda आपको एक नई जिन्दगी दिखाई देगी ये मुझे कोविट के टाइम से ज्यादा पता चला है कि जीवन बहुत ज्यादा अमूलिय है और उसे बेतु की चीजों में मुझे वो बरबाद नहीं करना है अगर मुझे करना है कोई चीज तो मैं कर जाता हूँ इसी वज़े से मैं फिल्म मेकिंग सीखा मैंने अभी खुद सीख के कोविट के टाइम पे अपनी वेबसाइट बनाई है विदाओ इनी हेल्प अब मैं दो तीन बहुत ही ज्यादा इंटरस्टिंग प्रोजेक्ट्स पे जुड़ावाँ जिसका खुलासा इस समय नहीं कर सकता पर in the coming times अगले दो साल के अंदर अंदर तीन चार ऐसे अलग अलग फील्ड के प्रोजेक्ट्स हैं और किसी दिन मैं फिल्म बनाऊंगा मैंने स्क्रिप्टिंग करना सीखा शॉट फिल्म के तीन चार स्क्रिप्ट्स लिखके रखी हुए हैं जिसको भी सुनाया अच्छा ल जाना है और ऐसी ऐसी चीज़ें बजानी है जो जैसे मेरे अभी आज काफी सालों से पर इस समय इस दौरान बहुत ज्यादा मैं प्रेरित हो रहा हूं पंडिक कुमार गंदर जी की गायकी से तो उनकी चीज़ें मुझे बजानी है उनकी गायकी उसमें जो शूतियां लग लग रही है और वह बेसुरा ना लगे शूतियां लग रही है अवश्य पर जैसे दर्बारी में उनके निशाद और धैवत का एक अलग ही लगाव है वह दा यह दर्बारी है तो यह दर्बारी है लगभग पंचम के पास उन्होंने लगभग शुद्ध धैवत यह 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 यह मैं गाता हूं तो बेसुरा लगेगा पर आप उनकी गायकी सुनिए आपको दर्बारी एक्तम स्वच नजर आएगा अगर आप उसको और सुक्ष्म रूप से देखेंगे सुनेंगे तो फिर वो धैवत और निशाद चड़ा ही मिलेगा आपको पर वो जो अप्रोच है और उस चीज़ का अशर जो है दरबारी का दरबारी यह भी सही है वह भी सही है शास्त्र में क्या लिखा है किसी ने एक्तम पके रूप से कोई नहीं जानता मैं किसी को यह नहीं कर रहा पर एक तम यहीं करना चाहिए ऐसा कही नहीं लिखा है लिखा हुआ होगा पर इसका अगर असर हा रहा है तो इन्होंने भी कुछ सही किया होगा उसके अगेंस मुझे रेबल कहा जाते थे वह रेबल आर्टिस्ट तो उनके रेबलियन में मैं धूंड रहा हूं कुछ और उस चीज़ को मुझे पाना है तो मैंने बहुत सारा कुछ कमर्शिल काम अपना बंद कर दिया और मैं इसके पीछे लगा हूँ होपफुली आप लोगों के सभी के आशिरवाद से वह मुकमल होगा और भगवान की दया होगी उपर से तो फिर शायगो जहां तक भी उस काम को ले जाया पाए जा सके उतना मै हम लोग एक घंटे से जादा समय से बात कर रहे हैं और यकीन मानिये मतलब जैसा मैं थोई देर पहले आपको बता रहा था कि टीवी जर्नलिस्ट हूं 1999 से देश के तमाम चैनलों में नौकरी कर चुका हूं कई हजार इंट्रिव्यू की होंगे मैंने लेकिन खत्म करते करते ऐसा विशेच हिर दिया कुमार जी का जिनकी जिनके मतलब अगर दीवानों की फेरिस बनाई जाएगी तो उसमें मेरा भी एक नंबर होगा जी मुझे तो आपने रिबेल कहा तो सिर्फ एक लाइन में बता दूं कि वो तो कहते थे कि मैं घरानों की कुली ग देखो हाथी को चारों तरफ से देखो कभी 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 हम लोग यह यह हमारा आपका आज प्रॉमिस आपसे ले रहा हूं मैं क्योंकि समय आपको निकालना है मेरे पास को समय रहता है एक हम लोग बातचीत करेंगे सिर्फ कुमार गंधर्व जी पर इस विशे के लिए तो मेर नापसंद कैसे वह राग उनकी बातें उनसे तो मतलब आप यह समझे कि यह जो शास्त्रिय संगीत सुनने की तमीज आई थोड़ी बहुत अभी तक वह कुमार जी की दी हुई है क्योंकि हम लोगों ने कई बार होता है ना जो बात देखे थोड़ी दे पहले मैं कह रहा था कि आप आसान चीज सुना कर भी कठिन तक ले जा सकते हैं अकेला से और शुरुवात तो हुई थी उनकी निर्भय निर्गुण गाउंगा से लेकिन वह बाद में समझ डेवलप हुई कि यह तो कुमार जी को सुनना है तो जाइए उनका पूरा जो शास्त्रिय संगीत का आना है जितना डूंड़ो उतना कम यह तैह रहा यह मतलब आपको समय निकालना है लेकिन जो सब्सक्राइबर्स इस इंट्रिव्यू को देख रहें उनसे हम दोनों का यह वाइदा है और अश्विन कुमार जी के नाम पर मैं इनको वापस ले आऊंगा तो जब दुबारा अगी तो पिर और बात करेंगे और इनके दर्शन पर बहुत करेंगे क्योंकि नहीं भी बहुत भाइडियाओं अरे नहीं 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 तो माँ यह कहती थी कि कि और कितनी सच बात है यह कि वह मुजिकल फौर्ट शर्ट बात है जब उस समय आ रहे हैं किसी आडिसका सेम राग दो दिन एक जैसा नहीं आता आना नहीं चाहीए अगर तो फिर वह कहीं नहीं खोट है उसमें नहीं आता इसी लिए क्योंकि उस समय जिस दिन अच्छा नहीं आया उस समय उसका जो कनेक्शन ह है वो शायद कहीं न कहीं कम है और जिस दिन अच्छा आ रहा है उस दिन ज्यादा ऑनेस्ट बनता है ऑनेस्ट तभी बन सकता है आदमी जब उससे वह जूट निकाल दें अपने शरीर से अपने यह से सिस्टम से और है फ्रम डाट पॉइंट ऑफ यू हम क्रिएशन नहीं कर सकते यह मैंने क्रेट किया है नहीं हो सकता जिसको यह लगता है शायद वो खुझ से जूट बोल रहा है यह शायद उसको पता नहीं है उचीज हम जरिया है विएर मीडियम ऑफ एक्स्प्रेशन किसी और डाइमेंशन से म्यूजिक हमसे बात करने की कोशिश कर रही है और उसकी उरजा हम खीच रहे हैं और उस नमन को मेरे मेरा भी नमन बट हमारा कुछ नहीं है उसमें और मैं जबरस्ती हम्बल बनने की कोशी नहीं करा है मैं कि I'm just I'm who I am I can't I have to call a speed a speed so yeah thank you very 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 much बहुत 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 सारी शुब कामना आप यूहीं जो आपके तमाम इंस्ट्रुमेंट है उसमें दो चार इंस्ट्रुमेंट और जुणें कुमार गंधर्व जी आपकी बासुरी में आए टपा आए बस यही फिलाल तो ईश्वर से मा गंगा से यही दुआ कर सकते हैं आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद बहुत धेर सारी शुब कामन जन्यवाद जी थैंकि यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताएं इस वीडियो के कॉमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राये रखें इसके लावा रागगिरी को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें जिससे जब भी हम कोई नया व जन्गीत के बारे में जागरुकता फैलाने का एक मंच है जो एक रेजिस्टर्ड ट्रस्ट है और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए खासतोर पर ये मुहीम चला रहे हैं जिसका टाइटिल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे